Zara versus Zudio BeYourBest का मोस्ट अवेटेड वीडियो। आज हम चेकआउट करेंगे zudio की पूरी की पूरी कलेक्शन और उसके बाद उसके सामने वाले मॉल में जाएंगे और ऑटो मिल नहीं रहा तो पैदल जाएंगे और zara की भी कलेक्शन देख के डिसाइड करेंगे कि कौन सी जगह से लेना बेटर है। zudio में हमने ढूंढनी शुरू करी अच्छी अच्छी ओवरसाइज टी शर्ट्स, कुछ के कलर काफी अजीब होली इंस्पायर्ड लग रहे थे, लेकिन इस बार ओवरसाइज टी शर्ट्स की कलेक्शन उतनी ज्यादा थी नहीं। फिर हमने कहा ट्रेंड के हिसाब से टैंक टॉप्स ढूंढने शुरू करते हैं, जो कि काफी प्यारे प्यारे क्रोशे वाले मिले हमें, लेकिन क्रोशे के अलावा जो नॉर्मल वाले टैंक टॉप्स थे उनकी क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं थी, पॉलिएस्टर मटेरियल था, इवन दो बहुत ही सस्ते थे, बट मैं रेकमेंड नहीं करूंगा। लेकिन इनका एक्चुअल कंपैरिजन कर लेते हैं। zara में भी सिमिलर टैंक टॉप्स थे लेकिन ज्यादा नहीं। फिर हमें zudio में अच्छी न्यूट्रल कलर की ओवरसाइज टी शर्ट्स मिलनी शुरू हुई और इस बार इन्होंने मोटे फैब्रिक की बनानी शुरू करी है, लेकिन क्योंकि ये थोड़ी सस्ती रखना चाहते हैं तो फैब्रिक उतना क्रेजी नहीं है। लेकिन उसके कंपेयर हमने zara में ढूंढनी शुरू करी तो अरे ये जैकेट यहाँ क्या कर रही है और ये हुडी भी यहाँ क्या कर रही है, समर्स है भाई। एनीवे zudio में मैंने उठाई ये वाली ब्लैक कलर की टैंक टॉप। इसकी फिटिंग आई मेरे को एकदम शानदार, शोल्डर से एकदम सही, बैक से एकदम सही अमाउंट से ओपन और सामने से एकदम सही अमाउंट से कवर्ड। अब इसके फैब्रिक की क्वालिटी बढ़िया है, मैंने पॉलिएस्टर वाली नहीं उठाई थी, मैंने बढ़िया वाली उठाई थी और इतने सस्ते में तो मिल भी नहीं सकती ऐसी। और ऐसे ही मैंने zara से भी एक ब्लैक कलर का टैंक टॉप उठाया जिसकी फिटिंग ऑनेस्टली zudio वाले के जितनी अच्छी नहीं थी, सामने से कुछ ज्यादा ही कवर्ड था और मटेरियल भी बिल्कुल भी ऐसा नहीं था कि मैं zara से खरीदू। इतना महंगा इस मटेरियल के लिए मैं बिल्कुल नहीं देना चाहूंगा। टी शर्ट्स में zudio से मैंने ये वाली उठाई ड्रॉप शोल्डर टी शर्ट जिसका ड्रॉप एकदम सही था, नेक भी ठीक थी और इसके ऊपर एक ग्राफिक बना हुआ था जिसमें कुछ तो रैंडम लिखा हुआ था, लेकिन वो ग्राफिक का पफ था थोड़ा सा। बाकी तो फिटिंग वगैरह भी बढ़िया लगी, कलर भी बढ़िया था, बस मुझे थोड़ी सी लंबी लगी। लेकिन भाई इतने सस्ते में और क्या लोगे भाई, सरोजनी पे भी नहीं मिलती इतनी सस्ती। वहीं टी शर्ट जब zara पे ट्राई करी तो ऑनेस्टली मैं बहुत शॉक्ड हूँ, उसकी फिटिंग zudio जितनी अच्छी नहीं थी। हाँ लेकिन प्रिंट की क्वालिटी, फैब्रिक की क्वालिटी तो बीट नहीं कर सकते भाई zara की। फिर zudio से मैंने एक और रिलैक्स टी शर्ट ट्राई करी, ये वाली प्लेन थी, इसमें कोई ग्राफिक वगैरह नहीं था और इसकी स्लीव्स भी कम पे एंड हो रही थी क्योंकि ये प्रॉपर ओवरसाइज नहीं है, रिलैक्स्ड है। बाकी कलर की शेड बहुत शानदार थी और नीचे ये आगे से थोड़ी छोटी थी और पीछे से थोड़ी सी लंबी थी, तो अलग टाइप का स्टाइल था। और यही सेम कलर में मैंने zara से एक ओवरसाइज टी शर्ट ट्राई करी और अगेन मैं डिसअपॉइंट हो गया। यार zara हमेशा बहुत शानदार टी शर्ट्स बनाता था, पता नहीं इस बार उतनी अच्छी क्यों नहीं है, या फिर ऐसा हो सकता है कि zudio ने इस बार काफी फोड़ दिया। और इतनी महंगी मैं सिर्फ फैब्रिक क्वालिटी अच्छी होने के लिए थोड़ी ना दूंगा मैं। नेक्स्ट zudio पे हमने Old Money फैंस के लिए पोलो भी टेस्ट आउट करी। कलर्स तो एक दो यहाँ पे काफी ज्यादा अच्छे हैं भाई, और इस वाली की तो फिटिंग भी बहुत बढ़िया है अगर आपको स्लिम फिट पहननी है तो। इसकी स्लीव्स भी आर्म्स पे बहुत बढ़िया तरीके से पैक हो रही हैं और इसका कॉलर भी बहुत अच्छे से शोल्डर पे गिर रहा है। बस मुझे इसके बटन्स का कलर नहीं पसंद आया, लेकिन भाई इतने में ये मिल रहा है, बहुत बड़ी बात है। वहीं zara पे प्लेन वाली पोलोज जो मैंने स्लिम फिट में भी उठाई, उसका फैब्रिक तो बहुत ही ज्यादा शानदार था, लेकिन उसकी फिटिंग मुझे उतनी क्रेजी नहीं लगी। इवन दो इसमें नीचे एक बैंड था जिसकी वजह से बहुत बढ़िया Old Money लुक आता है, लेकिन तब भी मेरी बॉडी पे तो ये उतनी अच्छी नहीं आई। बाकी मैंने zara पे ये व्हाइट वाली भी पोलो ट्राई करी, इसमें भी बहुत शानदार टेक्सचर है वर्टिकल स्ट्राइप्स का, इसका कॉलर भी बढ़िया आ रहा था और एकदम रिलैक्स फिट वाली थी ये, तो ये तो किसी कूल आउटफिट में पहनी जा सकती है। लेकिन अब ये आपके लिए वर्थ it है या नहीं है ये आप अपनी बजट के हिसाब से डिसाइड करो। बाकी मैंने थोड़ी सी एक टाइट फिटिंग वाली भी zara पे ट्राई करी, थोड़े डस्टी ब्राउन कलर में, जिसकी आर्म से अच्छी फिटिंग थी, शोल्डर वगैरह हर जगह से बहुत शानदार फिटिंग थी, तो ये भी आप कंसिडर कर सकते हो। और भाई zudio पे ये street style वाली कितनी बढ़िया बढ़िया ओवर शर्ट्स आ गई हैं, लेकिन भाई मेरे साइज में नहीं थी ये, तो मैं ट्राई तो करके नहीं दिखा सकता आपको।
दुख का खत्म नहीं होता बे।
और फिर हम थोड़ी क्रोशे शर्ट्स ढूंढने निकल गए, जैसे कि ये ब्लैक वाली थी zudio पे और कोई था नहीं कलेक्शन, लेकिन zara पे जो शानदार कलेक्शन था क्रोशे शर्ट्स का, आप पागल हो जाओगे zara में घुस के, प्यार हो जाएगा zara से, वहीं घर बसा लोगे। और ये मैं छींक क्यों रहा हूँ यहाँ पे। फिर मैंने कहा ट्राई करने से पहले थोड़ी सी और फॉर्मल शर्ट्स वगैरह भी देख लेते हैं, प्लेन वाली, जो zudio में तो बस एक छोटे सेक्शन पे पड़ी होती है और zara में तो हर जगह फैली हुई होती है यार। इतनी सारी शर्ट्स देख के zara में मजे ही आ गए, सारी खरीदने का मन कर गया। लेकिन एक बात तो है, zara जाके गरीबी जरूर याद आ जाती है अपनी। अबे zudio में कैसी जैकेट्स पड़ी हुई है, अजीब सी, अजीब प्रिंट, अजीब कलर। ये ब्लैक वाली फिर भी सही लग रही थी ओवर शर्ट के लिए, लेकिन इसके धागे निकले हुए थे। फिर थोड़ा और ब्राउज करने के बाद हमने zudio की ये ब्लैक वाली क्रोशे शर्ट पहनी, जो कि बहुत ही ज्यादा शानदार लग रही है। इसकी फिटिंग भी बहुत बढ़िया है मेरे पे, इसकी लेंथ बिल्कुल भी लंबी नहीं है, तो प्रॉपर मेरे को तो ऐसा ही पसंद है। कॉलर भी एकदम सही स्टिफनेस का है, शोल्डर पे बहुत बढ़िया तरीके से गिर रहा है और क्वालिटी भी ठीक है मटेरियल की, जिस प्राइस पे आप इसको ले रहे हो। और zara पे हमने सिमिलर टाइप की शर्ट ट्राई करी तो उसकी तो फैब्रिक की क्वालिटी कोई बीट ही नहीं कर सकता, उसकी फिटिंग बहुत शानदार थी। बस zara में डेफिनेटली एक बात है कि थोड़ी सी ज्यादा ड्रॉप शोल्डर होती है शर्ट्स और उनकी स्लीव थोड़ी सी ज्यादा लंबी होती है, तो अगर आपका वो स्टाइल है तो आप ले सकते हो, मेरा तो यही स्टाइल है। बट हाँ, थोड़ी औकात में देख के लेना भाई, चार हजार से ऊपर की है। ऐसे ही हमने zara की थोड़ी और क्रोशे शर्ट्स ट्राई करी, जैसे कि ये व्हाइट वाली, इसकी भी फिटिंग बहुत शानदार है, बट ये भी चार हजार से ऊपर की है। फिर हमने एक ऑफ व्हाइट वाली भी ट्राई कर ली, क्योंकि मैंने देखा है अच्छे कपड़े बेसिक कलर्स में ही होते हैं। फिर सोचा भाई थोड़ी पैंटे शैंटे भी ढूंढते हैं भाई। zudio में हमें बहुत सारी Parachute Pants और कार्गोज देखने को मिली, अलग अलग कलर्स में पड़ी हुई थी। साथ में हमने थोड़ी सी डेनिम्स भी ढूंढने की कोशिश करी, ज्यादा कलेक्शन थी नहीं इस बार, लेकिन बस वो ब्लैक वाली गई ब्लू वर्जन पड़े हुए थे। फिर हमें मिल गया अपना एक सब्सक्राइबर भाई, जिससे हमने थोड़े से गप्पे मारे। बस फिर वापस कपड़े देखने पे लग गए। हमें Shorts ढूंढनी थी अच्छी सी, लेकिन ये स्लिम फिट जीन्स तो बिल्कुल नहीं ढूंढनी थी भाई। तो हमें zudio पे मिली एक बहुत बढ़िया ब्लू कलर की बैगी जीन्स। इसका फॉल बढ़िया आ रहा था भाई पैरों पे, लेंथ भी एकदम सही थी कि बैगी लगे और फिटिंग भी सही थी ऊपर से। एच एन एम से तो डेफिनेटली बेटर थी भाई फिटिंग।
मुझे क्यों तोड़ा?
अब इसका फैब्रिक उतना अच्छा नहीं था, लेकिन भाई इतने सस्ते में ये मिलना बहुत बड़ी बात है, क्योंकि अगर आप कंपेयर करोगे इसको zara से हमारी ये वाली लाइट ब्लू कलर की Baggy Jeans से, तो फिटिंग तो ऑलमोस्ट सेम ही है और दोनों है भी प्लेन, लेकिन zara वाली की जो क्वालिटी है ना वो अलग दुनिया की है। अब ऐसे ही हमने एक ब्लैक वाली भी ट्राई करी zudio पे, जो कि एक कारपेंटर डेनिम है और उसके ऊपर ब्लैक की दो अलग शेड्स थी। इसकी भी लेंथ एकदम सही आई मेरे को और फिटिंग भी ऊपर से काफी शानदार आई। इसका फॉल भी बहुत अच्छा है, इवन दो इसका मटेरियल बहुत पतला सा है और इतने सस्ते में ऐसी चीज मिलना अगेन बहुत मुश्किल है। लेकिन ऐसे ही जब हमने ब्लैक डेनिम zara पे ट्राई करी तो इस डेनिम से तो मेरे को प्यार ही हो गया। कार्गो स्टाइल डेनिम है, इससे सुंदर चीज मैंने अपनी पूरे जीवन में नहीं देखी हुई। इस पे स्ट्रैप्स भी निकले हुए हैं और इसकी जो फिटिंग है भाई मेरी बॉडी के ऊपर, मतलब प्लीज कोई मेरे को ये दिलवा दो भाई, पांच हजार की है, मैं नहीं ले सकता। और इसकी डिटेलिंग देखो भाई, मतलब प्यार ही हो जाए। हमने थोड़ी Shorts भी ढूंढी zudio पे, बहुत ही ज्यादा शानदार ये व्हाइट वाली Shorts मिली हमें, जिसके ऊपर कार्गो पॉकेट्स हैं। इनकी लेंथ भी एकदम परफेक्ट है, इनकी चौड़ाई भी एकदम परफेक्ट है, मतलब कॉलेज के लिए परफेक्ट Shorts हैं ये एकदम। इनका मटेरियल भी शानदार, ऊपर से भी बहुत अच्छी फिट, क्योंकि इसका क्रॉच हाई है तो आपका तोंद भी छुपा देगा ये। लेकिन zara पे जो हमने Shorts ट्राई करी वो दिखने में कूल थी बट पहनने में फिटिंग उतनी कूल नहीं थी और ना ही उनका मटेरियल उतना क्रेजी था कि मैं इतने पैसे दूं, तो यहाँ पे तो zudio जीत गया डेफिनेटली। फिर आई बारी पैराशूट पैंट्स की। zudio पे बहुत शानदार पैराशूट पैंट्स आई हुई है, हमने ये वाली ट्राई करी। इसकी फिटिंग एकदम सही है, नीचे से मैंने इसको टाइट किया हुआ है ताकि और बैगी इफेक्ट आए, और ऊपर से भी इसकी फिटिंग बहुत शानदार है वेस्ट के ऊपर। इसकी स्टिचिंग भी बढ़िया है और इसके डार्ट्स भी एकदम सही पोजीशन पे है। डार्ट्स मतलब ये वाले फोल्ड्स जिनकी वजह से बैगी वाला इफेक्ट आता है। भाई इसको देख के लग रहा है अर्बन नीड्स को टक्कर मिल गई है, लेकिन ऑब्वियसली इतने सस्ते में आपको क्रेजी मटेरियल तो मिलेगा नहीं, तो ये कॉटन की बनी हुई है जो कि उतना बैगी इफेक्ट नहीं देता, लेकिन तब भी इतने सस्ते में आपको ऐसा कुछ मिलना बहुत बड़ी बात है। और यही हमने जो zara पे पैराशूट पैंट्स ट्राई करी, ऑनेस्टली उनकी फिटिंग ठीक ठाक ही थी, बल्कि वो दिखने में तो मुझे ऑनेस्टली zudio जितनी कूल नहीं लगी। फिर हमने कहा थोड़ी सी चीनोज भी ट्राई कर लेते यार, हमने zudio पे चीनोज ट्राई करी। zudio मुझे लगता है चीनोज में ही हार जाता है सबसे ज्यादा, क्योंकि चीनोज की क्वालिटी भी गंदी है, फिटिंग भी कुछ खास अच्छी नहीं है, स्टिचिंग भी उतनी अच्छी नहीं है इसकी, और बहुत ही फ्लिम्जी यानी कि फुड़फुड़ा सा मटेरियल है, एकदम से क्रीजेस आ जाती है, फोल्ड सा हो जाता है, फ्लावर सा बन जाता है, ये तो बिल्कुल भी वर्थ इट नहीं है। और इवन जो हमने zara पे चीनोज ट्राई करी उनकी भी फिटिंग कुछ खास अच्छी नहीं थी। इतना महंगा, इतने ज्यादा पैसे देना और तब भी तुम्हें दिल खुश कर देने वाली चीनोज ना मिले तो फायदा नहीं है। चीनोज के लिए मुझे लग रहा है मुझे कोई और ब्रांड ढूंढना पड़ेगा जो अभी तक मुझे मिला नहीं है। तो फाइनल भाई हमने रिजल्ट ये निकाला है कि अगर कोई ऐसी चीज है जो zara zudio दोनों जगह पे मिल रही है सिमिलर सी, तो zudio से लेने का ज्यादा सेंस बनता है। लेकिन ये फैक्ट तो कोई चेंज नहीं कर सकता कि zara से अच्छा फैशन ब्रांड इस दुनिया में एग्जिस्ट नहीं करता, उतने सुंदर पीसेस आपको कहीं नहीं मिलेंगे। नेक्स्ट वीडियो में कौन सा स्टोर एक्सप्लोर करना है मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना। Look your best, feel your best and BeYourBest.